किसान भाइयों, आपने तो ज़रूर भिंडी लगाया होगा और भिंडी देखा भी होगा। ऐसे तो भिंडी लगाना बहुत आसान है। ऐसे आप देख सकते हैं भिंडी लगाने में आपको खेत की तैयारी करना होगा, कैसा मिट्टी चाहिए, सारे चीज़ के बारे में फुल डिटेल बताएँगे। अगर मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें। ऐसे तो देखा जाता है जो भिंडी लगाना बहुत आसान काम है और मार्च का महीना अभी चला है, मार्च अप्रैल तक भिंडी का स्पेसिफिक मौसम चलता है और इस मौसम में अगर लगा दीजिएगा और तो अगेती वाला लग गया होगा, अगेती वाला का पत्ता भी बड़ा बड़ा हो गया होगा, फल भी दे रहा होगा, लेकिन थोड़ा उससे अगेती रहेगा आपका। ज़्यादा से ज़्यादा तीस रुपये चालीस रुपये के केजी के हिसाब से तो भिंडी ज़रूर बिकेगा, इसलिए आप अभी लगा सकते हैं। और अभी बहुत सारे किसान भाई लगाते हैं। ऐसे तो इसका वेराइटी की बात करें, कौन सा वेराइटी सबसे अच्छा होता है ये सब बारे में बताएँगे। ऐसे तो पंजाब सात के नाम से आता है, वर्षा उपहार के नाम से आता है, पूसा नवरंग के नाम से आता है और पूसा ए फोर के नाम से भी आता है। ये सब है कंपनी, ये सब मतलब सरकारी बीज होते हैं। और प्राइवेट कंपनी की बात करें तो सिंजेंटा आती है, नामधारी आता है और बी एन आर आता है। लेकिन आप अपने क्षेत्र में कोई भी किसान, जो किसान लगा रहे होंगे उनसे पता कर लीजिएगा जो कैसा कौन सा बीज लगाना चाहिए, मतलब कौन कंपनी का, क्योंकि लगाने वाले आपके क्षेत्र का मार्केट वैल्यू से हिसाब से रखते हैं। क्योंकि कोई आदमी को छोटा-छोटा भिंडी चाहिए, कोई को बड़ा भिंडी चाहिए और कोई को आग एक भिंडी होता है कटीला वाला, वो एक आध दो कंपनी बनाती है, एक आध दो वेराइटी है, उसका भी आपको पता लगाना होगा। क्योंकि कांटा वाला जो होता है वो मुझे नहीं अच्छा लगता है और वो बिकता भी उतना ज़्यादा नहीं है। ऐसे तो अढ़ाई से तीन किलोग्राम आपको सिंचित भूमि में लगेगा और प्रति हेक्टेयर के दर से बीज, और आपको असिंचित में पाँच से सात किलोग्राम लगेगा प्रति हेक्टेयर। तो आप एकड़ में लगा रहे होंगे तो एक से डेढ़ किलोग्राम आपको एकड़ में सिंचित भूमि में, क्योंकि अभी तो मेरे यहाँ सिंचित भूमि ही एक तरह से समझिए, क्योंकि बारिश हो रहा है तो बारिश पूरा बिहार में हो रहा है, यूपी में भी होगा, तो इसलिए अभी तो सिंचित भूमि ही एक तरह से समझिए। और पानी ज़्यादा जोर है इसलिए अब तो अभी नहीं लगेगा, अभी यहाँ तो पंद्रह बीस दिन अभी लगेगा समय। और दो ग्राम कार्बेंडाजिन और मेनकोजेब तीन ग्राम मिला के आप उसको पहले आप अच्छी तरह से बीज को उसी में पूरा लपेट दें, जिससे ये होगा बीज उपचार हो जाएगा। और आपको कतार से कतार की वो दूरी ग्रीष्मकालीन में थोड़ा कम होता है और वर्षाकालीन में थोड़ा बढ़ा दिया जाता है। ग्रीष्मकालीन में पच्चीस से तीस सेंटीमीटर होना चाहिए कतार से कतार की दूरी, और पौधे से पौधे की दूरी पंद्रह से बीस सेंटीमीटर होना चाहिए। हम तो पंद्रह से बीस स्पेसिफिक रहता है, लेकिन हम ज़्यादा नहीं रखते हैं, हम तो दस सेंटीमीटर बहुत ज़्यादा हो गया, क्योंकि इसमें ठंड गर्मी का मौसम रहता है तो इसमें जितना कम रहेगा उतना ही ज़्यादा पत्ता रहेगा, उतना ही ज़्यादा अंदर में छायादार बना रहेगा, जिससे मेरा भिंडी बहुत अच्छा रहता है, इसलिए हम लोग उतना कम करते हैं। और गर्मी कालीन वाला तो अभी गर्मी वाला लगता है फरवरी मार्च में और वर्षाकालीन जून जुलाई में। ऐसे तो फरवरी से जून जुलाई आप सालों भर भिंडी का खेती होता है। और आजकल तो पॉली हाउस वाला सिस्टम चला है तो उसमें तो एक अलग ही उसका विधि है तो वो तो मतलब बात ही छोड़िए। पॉली हाउस में ये होता है जो आप कोई भी सरकारी कम, प्राइवेट कंपनी का बीज लोग यूज़ करते हैं, जो अच्छा उत्पादन दे। ऐसे तो आपको इसमें खेत में, खेत के जुताई से पहले आपको दस कुंटल गोबर देना होगा और चालीस किलो आप नाइट्रोजन दीजिए और तीस किलो आपको पोटास और तीस किलो डीएपी दीजिए। आप ये सब मतलब इसका आधा भाग आप अभी रख लीजिए और आधा पच्चीस दिन बाद दे दीजिए। पच्चीस दिन बाद पानी जैसे ही दीजिएगा, पहला पानी उस समय दे सकते हैं। और खरपतवार के लिए निराई गुड़ाई ही करवाइए। निराई गुड़ाई ये होता है जो निराई गुड़ाई से बहुत अच्छा रहता है। ऐसे तो देखा जाता है जो सबसे अच्छा रहता है हमारे लिए, जो हम लोग निराई गुड़ाई से पहले ही वो स्प्रे कर देते हैं जंगल मरने का, मतलब जब लगाना होता है उससे पहले ही स्प्रे करके जुताई करवा देते हैं, उससे भी हम लोग को फ़ायदा हो जाता है और उतना ज़्यादा घास नहीं होता है। लेकिन आप अगर देख सकते हैं कि आपके घास होगा तो निराई गुड़ाई करवाइए या नहीं तो कोई ऐसा दवा दीजिए, लेकिन दवा कम मात्रा में, जितना अगर दुकानदार का है उससे कम मात्रा में प्रयोग कीजिएगा, नहीं तो भिंडी पे ज़्यादा असर पड़ेगा। तो आपको उसके लिए ही माइक्रो न्यूट्रिएंट देंगे, बहुत सारा चीज़ दीजिएगा और पीजीआर डालना होगा, अगर प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर भी डालना होगा, स्प्रे करना होगा, तब जाके प्लांट का ग्रोथ आएगा। अगर स्टॉक कर गया, अगर खरपतवार नाशी दिए और स्टॉक कर गया तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है, इसीलिए पीजीआर स्प्रे करते हैं लोग। उसके बाद अगर रुक गया है तो, नहीं तो ये पचपनवा दिन आराम से कोई भी हाइब्रिड कंपनी पचपन दिन में भिंडी देना स्टार्ट कर देती है। और हम लोग तो आजकल ये करते हैं, मुर्गी का खाद से भी हम लोग उपजाते हैं, सिर्फ मुर्गी का खाद रख देते हैं और थोड़ा डीएपी या यूरिया दे देते हैं, उसी में मेरा उपज जाता है। बहुत अच्छा होता है खेती। मुर्गी का खाद भी आजकल पड़ने लगा है, एक ट्रॉली एक एकड़ के लिए बहुत स्पेसिफिक होता है। इतना देर अगर वीडियो मेरा देखें तो मेरे वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें।